Welcome to OnlyIAS। स्वागत है आप सभी लोगों का current affairs revision for prelims 2021 में। Science and Tech के current affairs के रिवीजन का ये हमारा सातवां लेक्चर है। आज के इस सेशन में हम March महीने के Science and Tech के current affairs को रिवाइज करेंगे। इस सेशन का फर्स्ट इंपॉर्टेंट आर्टिकल पाश्चुरेला मल्टोसीडा के बारे में है। देखिए, अभी हाल ही में कुछ समय पहले कल्लापात वाइल्ड लाइफ सेंचुरी में छह हाथियों की मौत हुई थी। कारण में निकल के आया कि ये पाश्चुरेला मल्टोसीडा नाम के बैक्टीरियम की वजह से इनकी मौत हुई है। तो एनवायरमेंटल एक्सपर्ट्स अब थोड़े कंसर्न जाहिर कर रहे हैं, फिर तो गड़बड़ है। देखिए ये है क्या, ये एक प्रकार का बैक्टीरिया है जो बहुत कॉमन है, जो भी शाकाहारी जीव होते हैं उनके रेस्पिरेटरी ट्रैक्ट में अक्सर पाया जाता है, स्पेशली कैटल्स में। अगर वो जो कैटल है या वो जो जीव है वो किसी भी तरीके से स्ट्रेस में है या फिर हेल्दी नहीं है, उसकी इम्यूनिटी कमजोर है, तो फिर ये प्रभावी हो जाते हैं और ये ब्लड स्ट्रीम में एंटर कर जाते हैं, जिसकी वजह से डायरिया या फिर हेमोरेजिक सेप्टिसीमिया नाम की बीमारियां हो जाती हैं। अब अगर वो जीव इंसानों को खरोच ले या उनको काट ले तो उससे ये बीमारी इंसानों में भी आने का खतरा रहता है। कुल मिला के ये जेनेटिक डिसीज भी क्रिएट कर सकता है। तो ये सारी बातें हमने इस आर्टिकल पर करी।
जो बात करता है इसरो की हाल में जो लॉन्च थी इसके बारे में। तो इंडिया ने हाल ही में, इंडियन जो एजेंसी है इसरो, इसने अमेजोनिया वन और उसके साथ अट्ठारह अलग सैटेलाइट्स को लॉन्च किया अपने polar satellite launch vehicle P S L V C fifty one के थ्रू। जो P S L V C fifty one rocket है काफ़ी ज़्यादा इस्तेमाल में रहता है इसरो के द्वारा। ये इसकी फिफ्टी थर्ड फ्लाइट थी पी एस एल वी प्रोग्राम के तहत। और ये खास बात यह है इसकी कि ये पहला ऐसा मिशन था जो कि एन एस I L के अंतर्गत किया गया। एन एस I L पिछले साल ही एग्जिस्टेंस में आया है। एन एस I L है क्या भाई? N S I L new space India limited ISRO की एक कॉमर्शियल आर्म है। कॉमर्शियल आर्म मतलब ये देखेगी कि भाई इनका व्यावसायिक काम कैसे किया जाए, क्योंकि इसरो असल में इंडिया की एक स्पेस रिसर्च ऑर्गेनाइजेशन है जिसका प्रमुख काम है रिसर्च करना इंडिया के लिए कि भाई कैसे मैपिंग की जाए, कैसे स्टडी किया जाए प्लैनेट्स को। पर क्योंकि इंडिया की एजेंसी बहुत से सैटेलाइट्स लॉन्च करती है, तो जो प्राइवेट सेक्टर के प्लेयर हैं जैसे स्पेस एक्स जो खुद बहुत सारे लॉन्चेस कर रही है स्पेस मार्केट में, क्योंकि अब छोटे छोटे होटल्स को, कंपनीज को, देशों को या अलग अलग टेलीविज़न कंपनीज को, इनको अपने खुद के सैटेलाइट्स चाहिए होते हैं अंतरिक्ष में, जिससे वो डेटा प्रोसेस कर पाएँ, कम्युनिकेट कर पाएँ अपने दर्शकों के साथ या अपने कंज्यूमर्स के साथ अर्थ पे। तो वो सारी कंपनीज जो लॉन्च व्हीकल चाहती है अंतरिक्ष में, जो सैटेलाइट चाहती है उनके अंतरिक्ष में हो, तो वो अक्सर कुछ स्पेस एजेंसीज के पास जाती हैं। तो इंडिया में भी हैं कई सारे और बाहर भी हैं, और इसरो तो बहुत सस्ते में स्पेस में सैटेलाइट लॉन्च कर सकता है। तो इसी चीज़ का फ़ायदा उठाने के लिए इंडिया इसरो ने अपनी एक स्पेसिफाइड कमर्शियल आर्म को अलग कर दिया जो कि है एन एस I L. इससे पहले एक एंट्रिक्स थी, तो एंट्रिक्स के आगे जाके एन एस I L और ज़्यादा बड़े पैमाने पे काम करेगी, कैसे कॉमर्शियलाइज किया जाए, कैसे प्रॉफिट्स कमाए जाए सैटेलाइट लॉन्च करके। ये इसरो के अंदर ही आएगी, लेकिन इसका काम होगा कॉमर्शियल फ्लाइट्स को देखना। तो ये जो मिशन था ये लॉन्च किया गया था स्पेस फ्लाइट इंक्लूसिव, जो यूएसए की कंपनी है उसके साथ मिलकर कॉमर्शियल एग्रीमेंट था। तो देखते हैं कि क्या खास बात है जो सैटेलाइट्स उन्होंने लॉन्च किए उसके बारे में। पहली बात, जो अमेजोनिया वन सैटेलाइट लॉन्च की, ये एक अर्थ ऑब्जर्वेशन सैटेलाइट है। तो इसे लॉन्च किया गया था ब्राज़ील के national institute of institute of space research के साथ मिलके, जिन्होंने इसको डिज़ाइन किया था और जो इसको ऑपरेट करेंगे सैटेलाइट को। अब सवाल ये कि सैटेलाइट का काम क्या है, इसे नाम से प्लेयर क्लियर है कि अमेजोनिया वन ये कोशिश करेगा कि अमेजॉन फॉरेस्ट के डेटा को कलेक्ट करने के लिए कि भाई वहाँ पे कितनी डिफॉरेस्टेशन हो रही है। उसमें ये रिमोट सेंसिंग डेटा देगा, मतलब उनको बताएगा कि भाई कहाँ डिफॉरेस्टेशन हो रहा है, क्यों एग्रीकल्चर को डाइवर्सिफाई किया जाए, क्या क्या प्रॉब्लम्स आ रही हैं, इन सभी चीज़ों के बारे में। और जैसे हमें पता है कि जब भी हम रिमोट सेंसिंग डेटा चाहते हैं या ऐसी ऑब्जर्वेटरी सैटेलाइट चाहते हैं, तो अक्सर हम जो सैटेलाइट लॉन्च करते हैं वो जिस ऑर्बिट में जाती है वो होती है sun synchronous orbit. Sun synchronous polar orbit की खास बात ये होती है कि ये एक लो अर्थ ऑर्बिट की तरह होता है, यानी 700 से लेकर 900 किलोमीटर की रेंज में होता है, जो आपको यहाँ दिख ही रहा है ये। और सन सिंक्रोनस पोलर ऑर्बिट की खास बात यह कि अगर अर्थ है, ये बड़ा सा सन है, तो जो सैटेलाइट यहाँ घूम रही है इसके आसपास वो सन के साथ सिंक में होती है। जैसे हम मोबाइल को सिंक कर लेते हैं, ईमेल को सिंक कर लेते हैं, वैसे सन के साथ सिंक में होती है। तो जब वो अपना चक्कर काटती है तो एक ही जगह के आसपास वो गुजरती है, उसी लोकेशन से गुजरती है वो। एक तरह से सन के साथ जो इंडिया का अर्थ का ऑर्बिट है सन के साथ, वो सन के साथ फिक्स्ड रहती है, उसके सिंक में रहती है। तो इसलिए अगर आपको एक जगह को बार बार ऑब्जर्व करना है तो आपको एक सैटेलाइट चाहिए जो वहाँ से बार बार गुजरे, तो वहीं से गुजरती रहती है हमेशा ये। तो इसलिए ये सैटेलाइट यहाँ पर बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करती है ऑब्जर्वेशन के लिए। और इसकी खास बात यह है कि ये पहली सैटेलाइट थी जो लॉन्च की गई थी किसके तहत, एनएसआईएल के तहत। इसके अलावा जो अमेजोनिया वन है इसमें कुछ इंडियन सैटेलाइट्स भी थे, जैसे सतीश धवन सैटेलाइट जो कि स्पेस किड्स इंडिया द्वारा लॉन्च बनाई गई थी। ये एक नैनो सैटेलाइट है जो कि रेडिएशन लेवल को चेक करेगी, स्पेस के वेदर को चेक करेगी। खास बात यह है कि ये आपको लॉन्ग रेंज कम्युनिकेशन टेक्नोलॉजीज के बारे में भी बताएगी। और इस चीज़ को दर्शाते हुए कि कैसे आत्मनिर्भर भारत का इनिशिएटिव लॉन्च किया गया और किस तरह स्पेस को प्राइवेटाइज किया जा रहा है, उसके साथ सॉलिडारिटी दिखाते हुए, सहानुभूति दिखाते हुए इस सैटेलाइट के ऊपर एनग्रेविंग्स हैं जिसमें लिखा हुआ है आत्मनिर्भर भारत। तो ये था किस चीज़ की मैं बात कर रहा हूँ, ये मैं बात कर रहा हूँ सतीश धवन सैटेलाइट की, जो कि किसके द्वारा बनाई गई थी, स्पेस किड्स इंडिया के द्वारा। अगली सैटेलाइट की जो बात है वो है यूनिटी सैट। ये तीन सैटेलाइट का कॉम्बिनेशन है। ये डिज़ाइन किया गया था तीन इंस्टीट्यूट्स द्वारा, एक तो जैसे JPR institute of technology, JH Raisoni college of engineering Nagpur और Shri Shakti institute of technology and engineering Coimbatore के द्वारा। इनका इस सैटेलाइट का काम है रेडियो रिले सर्विसेज प्रोवाइड करना। जैसे मैंने यूनिटी सैट सैटेलाइट की बात करी, उसी तरह सिंधु नेत्रा सैटेलाइट एक और है जो इसके साथ लॉन्च की गई है, जो कि बैंगलोर के स्टूडेंट्स ने बनाई थी, जो पीईएस यूनिवर्सिटी के है। पीईएस यूनिवर्सिटी का ये दूसरा सैटेलाइट लॉन्च है और ये काम करेगा किस चीज़ के लिए? ये सैटेलाइट काम करेगी जो इंडियन ओशन रीजन है उसमें जो वॉरशिप्स जा रहे हैं या मर्चेंट शिप्स जा रहे हैं उनको आइडेंटिफाई करने में कि भाई कौन सी शिप एक वॉरशिप है, कौन सी एक कॉमर्शियल व्हीकल है या मर्चेंट की व्हीकल है या किसी व्यवसाय की एक शिप है। तो इससे इंडिया की जो सर्विलेंस कैपेसिटी है इंडियन ओशन रीजन में, हम ठीक से जान पाएंगे कहाँ से कौन गुजर रहा है, ताकि हम ढंग से नज़र रख पाएँ और चाहे वो पायरेसी की बात हो चाहे टेररिज्म की बात हो उसको कंट्रोल किया जा सके। तो और ये स्पेसिफिक खास बात यह है कि ये साउथ चाइना सी के रीजन में भी और गल्फ ऑफ एडन और अफ्रीकन कोस्ट के आसपास भी नज़र रखने में हमारी मदद करेगा। अब देखिए ये तो कोर इंडियन सैटेलाइट की हमने बात कर ली, जिसके तहत हमने बात करी सिंधु नेत्र सैटेलाइट। अब नाम से क्लियर है सिंधु नेत्र। दूसरा यूनिसेट सेट यूनिटी सेट सैटेलाइट और तीसरी पहली जो हमने बात करी थी सतीश धवन सैटेलाइट। तो तीन प्रमुख जो इंडियन सैटेलाइट है हमने इसके बारे में बात कर ली। इसके अलावा यूएसए की भी कई सैटेलाइट्स लॉन्च की गई थी, जिसमें कि एक टेक्नोलॉजी डेमोन्स्ट्रेटेड सैटेलाइट लॉन्च की गई थी, जो कि नई नई टेक्नोलॉजीज़ को और टेक्निक्स को टेस्ट करने के काम आता है, जो कि आगे के फ्यूचर स्पेस मिशंस में भी काम किया जाएगा। तो इस तरह के सैटेलाइट्स लॉन्च किए गए थे इसके साथ। और इसमें इसके अलावा और डिटेल में अभी हम जाएँ तो लगभग तेरह सैटेलाइट्स थे ओवरऑल जो यूएस से थे, पर वो हमारे लिए इतने इंपॉर्टेंट नहीं क्योंकि इतने सैटेलाइट लॉन्च किए हम सबके बारे में इतनी डिटेल में पढ़े ज़रूरी नहीं है। हमें पता होना चाहिए कि इंडिया की कौन कौन सी सैटेलाइट मेनली लॉन्च की गई हैं, जो हमने ऑलरेडी डिस्कस कर ली। किस ऑर्बिट में है जो अमेजोनिया वन थी, सन सिंक्रोनस ऑर्बिट में, ठीक है। सन सिंक्रोनस ऑर्बिट में जब कोई सैटेलाइट होती है तो हमें ऑब्जर्वेशन में बहुत मदद देती है वो, क्योंकि एक ही लोकेशन पे वो दोबारा दिन में आती है, घूमती रहती है, उसको ऑब्जर्व करती रहती है। आर्टिकल नेशनल science डे पर आता है। नेशनल science डे मनाया जाता है क्यों? अट्ठाईस फरवरी को इसलिए मनाया जाता है क्योंकि इसी दिन सर सी वी रमन ने रमन इफेक्ट का आविष्कार किया था और इनको इसके लिए नोबेल प्राइज़ मिला था 1930 में, और साइंस से नोबेल प्राइज़ पाने वाले पहले एशियन व्यक्ति थे। तो पहली बात कि भाई कार्य क्या है, क्या क्यों मनाते हैं हम नेशनल science डे? तो ऑब्वियसली इसका प्रमुख उद्देश्य है कि किस तरह साइंस की इंपॉर्टेंस को बढ़ावा दिया जा सके और इसको और ज़्यादा बच्चों को प्रेरित किया जा सके ताकि वो और ज़्यादा साइंस के क्षेत्र में आगे आए। ये जो सेलिब्रेशन होती है किसके द्वारा कर, करी जाती है तो वो है एन सी एस टी सी यानी national council for science and technology communication, जो कि ministry of science and technology के अंतर्गत आती है। पहला science डे 1987 में मनाया गया था और इस बार की जो science डे की थीम है वो है future of S T I, science technology innovations, impact on education, skills and work. बहुत ही नॉर्मल सी लाइन है, impacts on education, skills and work, क्या प्रभाव हो रहा है साइंस टेक्नोलॉजी और इनोवेशन का। तो जब हम इतनी बात कर ही रहे हैं तो देख लेते हैं रमन इफेक्ट क्या है। रमन इफेक्ट असल में एक फेनोमेना है जिसकी खोज इन्होंने की थी। ये हमें ये बताता है कि स्काई ब्लू क्यों है, ये ओशन हमें ब्लू क्यों दिखते हैं। तो इसमें बेसिक सी इतनी बात है कि जब एक लाइट कि बीम किसी मॉलिक्यूल से टकराती है तो डिफ्लेक्ट होती है, राइट। इन्होंने ऐसा दर्शाया था कि एक लाइट ऑफ बीम ऐसे जा रही है, कुछ तो लाइट ऑफ बीम सीधी निकल जाती है, लेकिन कुछ कुछ मॉलिक्यूल से आके डिफ्लेक्ट हो जाती है। तो डिफ्लेक्शन की वजह से उनकी वेवलेंथ में बदलाव होते हैं, और ये जो वेवलेंथ का जो बदलाव होता है इसमें एक विशेष तरह का रंग बनता है, ठीक है, जो कि इंसिडेंट लाइट का होता है, और ये जो इफेक्ट इसकी वजह से आता है उसे हम कहते हैं रमन इफेक्ट। याद रखने वाली बात इसमें यह है कि जो भी लाइट स्कैटर हो रही है, थोड़ा सी लाइट स्कैटर होती है, उसकी वेवलेंथ बदल जाती है, बाकी लाइट्स की वेवलेंथ नहीं बदलती। फॉर एग्जांपल अगर ये वाइट लाइट जा रही है, ठीक है, तो इसमें एक लाइट जो स्कैटर हो जा रही है इसकी वेवलेंथ भी बदल जा रही है और उसका कलर भी चेंज हुआ जा रहा है, तो वो ऑब्जर्वर को दिखाई दे रहा है, तो इसलिए हमें स्काई भी ब्लू दिखाई देता है। तो ये बेसिक डेफिनेशन थी रमन इफेक्ट की। अब आगे बढ़ते हैं, देखते हैं अगले आर्टिकल की तरफ। आर्टिकल बात करता है अर्टिका एम सैटेलाइट के बारे में। आर्कटिका एम सैटेलाइट बिल्कुल नाम से ही जिस तरह आपको संदेश मिल रहा है बिल्कुल उसी के आसपास की है। ये एक सैटेलाइट है जो मॉनिटर करेगी, जो ऑब्जर्व करेगी आर्कटिक ओशन को। तो आर्कटिका एम इसका नाम है, ये आर्कटिक ओशन को ऑब्जर्व करेगी। किसके द्वारा लॉन्च की गई है? तो रशिया के द्वारा लॉन्च की गई है। और कहाँ से लॉन्च की गई है? तो एक कोस्मोड्रोम नाम की जगह है कजाकिस्तान में। अब कोस्मोड्रोम क्या हो गया? तो देखिए, पहले जब स्पेस रेस शुरू हुई थी, रशिया यानी यूएसएसआर हुआ करता था तब, उसके और यूएसए के बीच में, तो पहले यूएसएसआर ने ही अपने लोग अंतरिक्ष में भेजे, यूएसएसआर ने ही पहली सैटेलाइट लॉन्च करी। तो ये उस टाइम में एस्ट्रोनॉट शब्द का इस्तेमाल नहीं करते थे, ये अपने एस्ट्रोनॉट्स को कॉस्मोनॉट कहते थे, और जो इनकी लॉन्चिंग फैसिलिटी थी उसको कोस्मोड्रोम कहते थे। तो कजाकिस्तान में ये लोकेटेड थे। तो एक टाइम में रशिया, कजाकिस्तान ऑब्वियसली सब यूएसएसआर का ही पार्ट थे। अब तो हालांकि अलग अलग देश बन चुके हैं। तो जिस रॉकेट से लॉन्च किया गया वो सोयज कैरियर रॉकेट है, और आर्कटिका एम सैटेलाइट असल में दो सैटेलाइट का हिस्सा है, इसका दूसरा सैटेलाइट 2023 में भेजा जाएगा। ये दोनों सैटेलाइट मिलके आर्कटिक ओशन के आसपास जो क्लाइमेट है, Environment है, पूरी जानकारी उसकी देंगे, उस पूरे रीजन को कवर करेंगे, चौबीसों घंटे ऑल वेदर मॉनिटरिंग करेंगे उस आर्कटिक ओशन की, सरफेस ऑफ अर्थ की, जिससे हमें शॉर्ट टर्म वेदर फॉरकास्ट अच्छा मिल सके। क्योंकि आर्कटिक में क्लाइमेट चेंज की वजह से जो इम्पैक्ट हो रहा है, जो वहाँ पे क्लाइमेटिक और वेदर कंडीशंस चेंज होते हैं, उसके बारे में हमें नया नया डेटा मिलेगा, जिससे अलग अलग तरीकों से पढ़ा जा सकेगा।
आर्टिकल एरीज देवस्थल स्पेक्ट्रोग्राफ के बारे में है, जिसे एक और नाम दिया गया है Aries Devasthal faint object spectrograph and camera, short में ADF OSC। देखिए, इसे इंडियन साइंटिस्ट ने इंडिजीनियसली डिजाइन भी किया है और डेवलप भी किया है। काफ़ी लो कॉस्ट है। ऑप्टिकल स्पेक्ट्रोग्राफ्स अगर हम किसी दूसरे देश से मंगाते हैं तो वो काफ़ी महंगे पड़ते हैं, लेकिन इसे जो बनाया गया है इसकी जो कॉस्ट आई है वो अप्रॉक्सीमेटली 4 करोड़ आई है, जो कि कंपैरेटिवली सस्ता है। अब ये ऑप्टिकल स्पेक्ट्रोग्राफ होता क्या है? स्पेक्ट्रोग्राफ एक प्रकार का इंस्ट्रूमेंट है
जो एस्ट्रोनॉमिकल स्पेक्ट्रम को रिकॉर्ड करता है, उसके बाद हम उसे स्टडी कर सकते हैं। स्पेक्ट्रम कुल मिला के रेंज होती है इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव्स की। अगर ये इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव्स की एक रेंज है या बैंड है स्पेक्ट्रम, इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव्स में रेडियो वेव्स, माइक्रोवेव्स, जो विजिबल लाइट होती है, जो अल्ट्रावायलेट रेज होती है, वो सब आ जाती हैं। तो उन्हें हम रिकॉर्ड करेंगे और स्टडी कर सकते हैं। उन्हें डिटेक्ट करके स्टडी करने की ये जो हमारी कैपेबिलिटी है, इसकी वजह से हम एस्ट्रोनॉमिकल जो इवेंट हो रहे हैं, जो अंतरिक्ष में घटनाएं घटित हो रही हैं, हम उनके बारे में अच्छी जानकारी इकट्ठा कर सकते हैं। इसे डेवलप किया गया है एरीज के द्वारा, जिसका फुल फॉर्म है Aryabhatta research institute of observational sciences. ARIES एक ऑटोनॉमस इंस्टीट्यूट है जो department of science and tech के तहत काम करता है। इसका देखिए पर्पस बिल्कुल सिंपल है कि हम फेंट लाइट के जो सोर्सेस हैं उनको लोकेट करें। अब फेंट लाइट का मतलब ये ऐसी लाइट जो बेहोश हो गई है वो मतलब नहीं है यहाँ पर। फेंट लाइट का मतलब होता है धीमी लाइट, जिसे आसानी से डिटेक्ट नहीं किया जा सकता, उसे ही डिटेक्ट कर सकता है। किसी नए नए यूनिवर्स में जो बहुत हाल फिलहाल का बना हुआ है, उसमें जो बहुत दूर की गैलेक्सीज हैं उन्हें इसके जरिए हम आइडेंटिफाई कर सकते हैं। जो सुपर मैसिव ब्लैक होल्स हैं हमारी गैलेक्सी के आसपास, उन्हें भी डिटेक्ट किया जा सकता है। जो कॉस्मिक एक्सप्लोजन्स होते हैं लाइक सुपरनोवा, या फिर जो मैसिव स्टार या फेंट डॉर्फ गैलेक्सीज होती हैं, हम उन्हें भी इस ऑब्जेक्ट की मदद से आइडेंटिफाई कर पाएंगे। लोकेशन कहाँ है इसकी? जैसा कि नाम में ही लिखा हुआ है देवस्थल। ये देखिए देवस्थल ऑप्टिकल जो टेलीस्कोप है 3.6 मीटर, वहीं पर इसे कमीशन किया गया है। ये उत्तराखंड के नैनीताल के नजदीक में है। देवस्थल की जो लोकेशन है वो नैनीताल से 20 किलोमीटर की दूरी पर है। स्पेक्ट्रोग्राफ एक इंस्ट्रूमेंट होता है जो एस्ट्रोनॉमिकल स्पेक्ट्रम को ऑब्टेन एंड रिकॉर्ड करता है, ये हमने पहले ही देख लिया। ये इनकमिंग लाइट को अलग-अलग करता है उनकी वेवलेंथ या फ्रिक्वेंसी के मुताबिक, फिर उन्हें रिकॉर्ड करके एक फोटोग्राफिक प्लेट पर उतारता है ताकि हम उन्हें एनालाइज कर सकें। फोटोग्राफिक प्लेट कोई भी ग्लास या फिर मेटल की प्लेट होती है जो लाइट को एक इमेज के फॉर्म में कन्वर्ट करती है। लाइक ये जो इमेज है ये एक प्रकार की फोटोग्राफिक इमेज है। फोटो का मतलब लाइट होता है, ठीक है, ताकि हम उसे अच्छी तरीके से स्टडी कर सकें और एनालाइज कर सकें। बात करते हैं 3.6 मीटर देवस्थल ऑप्टिकल टेलीस्कोप के बारे में। इसे देखिए 2016 में तैयार किया गया एरीज के द्वारा, लेकिन एरीज ने इसे अकेले तैयार नहीं किया था। यहां पर हमें मदद मिली थी बेल्जियम से। बेल्जियम का जो एक, एक फर्म है advance mechanical and optical system AMOS, उन्होंने हमें मदद दी थी, उनकी मदद से हमने इसे 2016 में तैयार कर लिया ताकि हम सेलेस्टियल ऑब्जेक्ट्स और जो ऑप्टिकल वेवलेंथ्स हैं उन्हें स्टडी कर सकें। सेलेस्टियल ऑब्जेक्ट कोई भी ऐसी नेचुरल बॉडी होती है जो अर्थ के एटमॉस्फेयर के बाहर है, चाहे वो सूर्य हो, चांद हो या फिर कोई प्लैनेट हो, कोई अदर सोलर सिस्टम में रहने वाली चीज हो, वो सब सेलेस्टियल ऑब्जेक्ट हो जाएंगे। इसकी लोकेशन देखिए, नैनीताल से थोड़ी दूरी पर देवस्थल में है। अब इसे नैनीताल से थोड़ी दूर देवस्थल में ही क्यों सिचुएट किया गया? ताकि हम जो एस्ट्रोनॉमिकल इवेंट्स हैं, स्टार्स हैं, ब्लैक होल्स हैं, गैलेक्सीज हैं, उनको डिटेक्ट कर सके, उनकी जानकारी इकट्ठा कर सके। नैनीताल में भी लगा सकते हैं। देखिए नैनीताल एक ऐसा एरिया है जहां पर नेचुरल लाइट काफी ज्यादा मिलती है, लाइक सिटी है तो लाइट्स वगैरह बहुत ज्यादा रहती हैं। अब आइडिया नहीं लगता कि ये लाइट हमने यूनिवर्स से डिटेक्ट करी या फिर कोई ट्यूबलाइट जल रही है किसी सिटी की, उसकी लाइट तो कहीं इधर उधर से नहीं आ गई, तो उसमें स्टडी करने में प्रॉब्लम होती है। तो वो लोग एक डिस्टेंट लोकेशन देख रहे थे, तो फिर वो 20 किलोमीटर के डिस्टेंस पे गए, तो वहां पर देवस्थल में लगभग 2.5 किलोमीटर की ऊंचाई पे, 2500 मीटर की ऊंचाई पे उन्होंने देवस्थल में इस टेलीस्कोप को एस्टैब्लिश किया, जो कुछ ऐसा दिखता है। सिग्निफिकेंस ये है कि ये एशिया का अभी तक का लार्जेस्ट रिफ्लेक्टिंग टेलीस्कोप है। रिफ्लेक्टिंग टेलीस्कोप ऐसे टेलीस्कोप को कहा जाता है जो या तो एक या फिर कॉम्बिनेशन ऑफ कर्व्ड मिरर्स, यानी कि ऐसे झुके हुए मिरर्स का इस्तेमाल करते हैं, ऐसे या फिर ऐसे मिरर्स का इस्तेमाल करके जो लाइट्स होती हैं उनसे एक इमेज फॉर्म करने की कोशिश करते हैं, ताकि हम किस ऑब्जेक्ट से वो इमेज, वो जो लाइट है वो आ रही है, उसे स्टडी कर सकें। ये सारी बातें एरीज देवस्थल स्पेक्ट्रोग्राफ के बारे में। हमारा नेक्स्ट आर्टिकल मलेरिया के बारे में है। न्यूज एल सल्वाडोर के बारे में है। एल सल्वाडोर अभी सेंट्रल अमेरिका की पहली ऐसी कंट्री बन गई है, इनफैक्ट ओवरऑल अमेरिका की तीसरी ऐसी कंट्री बन गई है जिसे डब्ल्यू एच ओ ने मलेरिया फ्री डिक्लेयर कर दिया है। सबसे पहले एल सल्वाडोर की लोकेशन देखते हैं। ये है दुनिया का मैप, यहां पर है इंडिया और यहां पर है, ये इंडिया है और ये एल सल्वाडोर आपको सेंट्रल अमेरिका में मिलेगा। और क्लोज मैप देखिए, ये है एल सल्वाडोर। यहाँ पर नेबरिंग कंट्रीज में आपको गुआटेमाला, होंडुरास और निकारागुआ दिख रहे होंगे। तो ये सेंट्रल अमेरिकन कंट्रीज हैं। एल सल्वाडोर को अभी मलेरिया मलेरिया फ्री डिक्लेयर कर दिया गया है। देखिए मलेरिया एक पैरासाइट से होता है, प्लाज्मोडियम पैरासाइट से, जो कॉमनली मच्छरों को प्रभावित करता है। उसके बाद ये इंसानों को काट लेते हैं। लार्जली फीमेल एनोफिलीज मॉस्किटोज जो होते हैं वो इंसानों के स्किन पर इस पैरासाइट को लेकर आते हैं, जिसके बाद इंसान को मलेरिया हो जाता है। मलेरिया के चार प्रकार होते हैं, प्लाज्मोडियम फैल्सीपेरम, प्लाज्मोडियम विवेक्स, इसे पी विवेक्स शॉर्ट में बोल देते हैं, पी ओवाले और पी मलेरियाई। एक और होता है पी नोलेसी।
ये लार्जली इंसानों को कम अफेक्ट करता है, मकाक यानी कि जो बंदरों की प्रजाति होती है साउथ ईस्ट एशिया की, उनको ज़्यादा प्रभावित करता है। उसके बाद उनसे ये इंसानों में आ जाता है। इस लिहाज से आप इसे जोनोटिक कह सकते हैं। जोनोटिक कोई भी ऐसी बीमारी होती है जो जानवरों से इंसानों को हो जाए। सिम्टम्स बिल्कुल सिंपल है, बहुत तेज फीवर होता है, थकान महसूस होती है, वॉमिटिंग एंड हेडेक होता है। बाद में जो येलो स्किन है, सिज्योर है, कोमा और अल्टीमेटली ऑब्वियसली डेथ के भी चांसेस पर्याप्त रहते हैं। तो ये सारी बातें मलेरिया के बारे में। यहाँ पर देखिए, जब बात मलेरिया की की जाती है तो दमन इनिशिएटिव का नाम जरूर आता है, जो कि उड़ीसा का एक इनिशिएटिव है, दुर्गा माँ आंचलरे मलेरिया निराकरण। काफी सिग्निफिकेंट है ये। यहाँ पर जो बहुत ही इनएक्सेसिबल और हार्डेस्ट हिट एरियाज हैं या जो लोग हैं, उनको मलेरिया से निजात दिलवाने के लिए सर्विसेज प्रोवाइड करवाई जाती हैं, इनोवेटिव स्ट्रेटजीज ऑप्ट की जाती हैं। इस इनिशिएटिव को ज्वाइंटली इंप्लीमेंट किया जा रहा है ICMR NIMR के द्वारा, यानी कि Indian Council of Medical Research, National Institute of Malaria Research के द्वारा। At the same time involvement है National Vector Borne Disease Control Programme और उड़ीसा और जो मेडिसिन फॉर मलेरिया वेंचर है, ये सभी लोग मिलकर इस पूरे इनिशिएटिव को रन कर रहे हैं। हमारा नेक्स्ट आर्टिकल सबसे ज्यादा दूरी पर डिटेक्ट किए गए क्वासर के बारे में है, जिसका नाम है P one seven two plus one eight. कहा जाता है कि आपका मुस्तकबिल सितारों जैसा रोशन हो, मतलब कि आपका भाग्य तारों जितना चमकदार हो, लेकिन क्या हो कि कोई इन तारों को ही खा जाए। बिल्कुल हम बात कर रहे हैं क्वासर के बारे में। अभी हाल ही में एस्ट्रोनॉमर्स की एक इंटरनेशनल टीम ने सबसे दूरी पर अभी तक जो हमने डिटेक्ट किया है उसमें एक रेडियो लाउड क्वासर को डिटेक्ट किया है European Southern Observatory Very Large Telescope की मदद से। इसे ESO's VLT भी कहा जाता है। तो रेडियो लाउड पर जाएं उसके पहले हम क्वासर समझ लेते हैं। आप इसे एक बहुत ही खतरनाक और तारों को खा जाने वाला ब्लैक होल भी कह सकते हैं, लेकिन ध्यान दीजिए, अकेला ब्लैक होल क्वासर नहीं कहा जा सकता, क्योंकि क्वासर एक कंप्लीट ऑब्जेक्ट होता है, एक बहुत ही ज्यादा चमकदार ऑब्जेक्ट जिसमें सेंटर में एक बहुत ही सुपर मैसिव ब्लैक होल होता है। ये जो यहां पर आप एक इमेज देख रहे हैं, इसमें सेंटर में आपको एक ब्लैक होल दिखाई दे रहा है। इसके चारों ओर एक डिस्क होती है जो धूल से और गैसेस से बनी होती है। क्योंकि ये आसपास के तारों को या फिर किसी भी ब्राइट ऑब्जेक्ट को खा लेता है, जिसकी वजह से ये डिस्क बहुत ज्यादा चमकदार होती है। इनका साइज कई लाइट ईयर्स के जितना बड़ा होता है, इसीलिए बहुत दूरी पर होने के बावजूद चमकदार रूप में देखे जा सकते हैं। इनकी एक खास बात और होती है, ये जो एनर्जी खा रहे होते हैं उसे एक बीम के रूप में एमिट करते हैं। जैसा कि आप यहां देख सकते हैं, ये एनर्जी को काफी तेजी से एमिट करते हैं जो कई लाइट ईयर्स की दूरी तक जाता है।
ये जो पूरा स्ट्रक्चर है आप इसे कह सकते हैं क्वासर। जो वर्ड क्वासर है इसे नाम दिया गया क्वासी स्टेलर रेडियो सोर्स के फॉर्म में, क्योंकि ये रेडियो वेव्स या रेडियो फ्रिक्वेंसी के जो जेट्स हैं वो एमिट करते हैं। तो जब इन रेडियो फ्रिक्वेंसीज को फॉर द फर्स्ट टाइम हमारे जो एस्ट्रोनॉमर्स थे उन्होंने डिटेक्ट किया तो वो कंफ्यूज थे ये आ कहां से रहा है। They were not sure. Stellar का मतलब होता है something that is related to stars. उन्हें क्लियर नहीं था कि ये स्टार है कि नहीं है। उन्हें लगा कि ये स्टार जैसा तो कुछ है लेकिन पूरी तरीके से स्टार नहीं है। तो उन्होंने इसे क्वासी स्टार कहा या क्वासी स्टेलर कहा, जो तारों जैसा तो है लेकिन पूरे तरीके से तारों जैसा नहीं है। और ये एक रेडियो सोर्स है जिससे रेडियो फ्रिक्वेंसीज निकल रही हैं। इसी से फिर इसका नाम क्वासर पड़ गया। ज्यादातर क्वासर हमारे सोलर सिस्टम से भी ज्यादा बड़े हो सकते हैं, जैसा कि मैंने कहा उनका साइज कई लाइट ईयर्स में फैला हुआ हो सकता है। ये देखिए केवल उन्हीं गैलेक्सीज में पाए जाते हैं क्वासर्स जिनकी गैलेक्सी में बहुत ही सुपर मैसिव ब्लैक होल हो, जिसके चारों ओर एक बहुत ही ब्राइट डिस्क मिलेगी। इन गैलेक्सीज को एक्टिव गैलेक्सीज कहा जाता है जो सुपर मैसिव ब्लैक होल को पॉजेस करते हैं। क्वासर्स जो एनर्जी एमिट करते हैं उसकी वजह से इनके चारों ओर एक स्वर्लिंग स्ट्रक्चर बन जाता है जिसे हम डिस्क कह रहे हैं। अब इन क्वासर्स को आप दो तरीके से कैटेगराइज कर सकते हैं, रेडियो लाउड और रेडियो क्वाइट। इतना टेक्निकल ना जाएं तो साधारण भाषा में जिस क्वासर में ये बीम जो एमिटिंग लाइट आपको दिख रही है ये हो, वो रेडियो लाउड है, और जिसमें ना हो वो रेडियो क्वाइट है। जो हमें अभी मिला है वो रेडियो लाउड है, मतलब उसमें ये एमिटिंग लाइट वाली जो जेट्स हैं या बीम्स हैं वो हैं। अभी तक जितने भी क्वासर्स हमने डिटेक्ट किए हैं ये सबसे ज्यादा दूरी पर है। जो रेडियो लाउड क्वासर्स होते हैं उनके ओवरऑल स्ट्रक्चर का लगभग 10% बनाता है। जो रेडियो क्वाइट होते हैं उनमें ऐसे पावरफुल जेट्स नहीं होते, इनका रेडियो एमिशन कंपैरेटिवली वीक होता है। ज्यादातर क्वाशर्स जो होते हैं वो रेडियो क्वाइट होते हैं, मतलब ज्यादातर क्वाशर्स में ये जो जेट्स निकल रही हैं बीम्स ये नहीं होती हैं। 13 बिलियन ईयर्स लगे हैं इस क्वासर की लाइट को अर्थ तक आने में। ये जो चमकती चमकदार डिस्क है इस ब्लैक होल के चारों ओर, ये 300 मिलियन टाइम्स ज्यादा चमकदार है हमारे सन के कंपैरिजन में। इसके सेंटर में जो ब्लैक होल है वो आसपास की, ये जो इसकी गैलेक्सी है उसके आसपास जो भी स्टार्स हैं उनको बहुत तेजी से खाता जा रहा है। सिग्निफिकेंस की बात करें तो ऐसे radio loud super bright objects अगर हमें मिल रहे हैं तो हम अर्ली जो हमारा यूनिवर्स था जब बिग बैंग के बाद ये ब्लैक होल्स बने, ये इतनी तेजी से बड़े क्यों हो रहे हैं और उस समय के क्या कैरेक्टरिस्टिक्स रहे होंगे उनके बारे में जानकारी मिल सकती है।
हमें और ऐसे अगर क्वाशर्स मिलते हैं तो हम उम्मीद करते हैं कि हमें यूनिवर्स के बारे में जो बहुत दूर दराज के ऑब्जेक्ट्स हैं उनके बारे में अच्छी जानकारी इकट्ठा होने की संभावना है।
हमारा नेक्स्ट आर्टिकल डिप्थीरिया के बारे में है। रिसर्चर्स ने ये पाया कि जो डिप्थीरिया है, जिसे आप सामान्य भाषा में कई बार गलघोटू भी कह दिया करते हैं, ये अब धीमे धीमे रेजिस्टेंट हो रहा है कई प्रकार के एंटीबायोटिक्स को लेकर। हो सकता है आने वाले समय में इसके ऊपर वैक्सीनेशन भी काम ना करे, ये तो चिंता की बात है। लेकिन ये फैलता कैसे है? मैं आपको बता दूं कि ये ज़्यादातर बच्चों को प्रभावित करता है। ये एक प्रकार की इन्फेक्शियस डिसीज है, यानी कि एक व्यक्ति से दूसरे व्यक्ति को हो सकती है। इसे एक बैक्टीरिया कॉज करता है जिसे कहा जाता है कॉर्नीबैक्टीरियम डिप्थीरियाई। इसका प्रभाव कैसा होता है? यहाँ पर आपको जो थ्रोट होता है वो सबसे पहले इन्फेक्ट होता है और जो सांस की नलियां होती हैं वो प्रभावित होती हैं। वहां पर जो टॉक्सिन होता है वो ऑर्गन्स को प्रभावित होने करने लगता है। जो ये बैक्टीरिया है वो आपके थ्रोट में एंटर तो कर जाता है, लेकिन दो चार दिन तक वो प्रभावी नहीं होता। ये उसका इंक्यूबेशन पीरियड होता है जहां पर वो अपने नंबर्स को मल्टीप्लाई कर रहा होता है। उसके बाद वो अचानक से प्रभाव डालना शुरू करता है। सोर थ्रोट, गले में खराश महसूस होगी, हल्का बुखार आएगा और जो ग्लैंड्स हैं वो फूल जाएंगे, जिसके बाद वहां पर एक झिल्ली जैसी मेम्ब्रेन जैसा बन जाता है डेड टिश्यूज का। इसकी वजह से जो टॉन्सिल और थ्रोट है वो प्रभावित होता है, सांस लेने में और थूक निगलने में दिक्कत होने लगती है। ट्रांसमिशन की बात करें तो डायरेक्ट फिजिकल कॉन्टैक्ट से भी ट्रांसमिशन हो सकता है। जैसे कि हमने बात की, ये ज़्यादातर बच्चों को प्रभावित करता है, तो माता पिता या फिर जो घर के बड़े लोग हैं वो कई बार बच्चों को प्यार से चूम लिया करते हैं। अगर उनके पास ये बैक्टीरिया है तो बच्चे को प्रभावित करेगा। अगर किसी व्यक्ति ने छींका या फिर खांसा तो उसके जो पार्टिकल्स होते हैं, अगर उसमें बैक्टीरिया है तो भी वो बच्चे को प्रभावित कर सकता है। ऐसी कंट्रीज जो डिप्थीरिया को लेकर काफ़ी ज़्यादा एंडेमिक है, वहाँ ये ज़्यादा होता है, वहाँ पर ये छोटे छोटे पैचेस में फैलता रहता है। फर्टिलिटी रेट पाँच से दस परसेंट है, मतलब पाँच से दस परसेंट बच्चों की या लोगों की जो भी इससे प्रभावित होते हैं उनकी मौत हो जाती है। ज़्यादातर प्रभाव छोटे बच्चों में होता है, यंग चिल्ड्रन में होता है। डिप्थीरिया जो है उसके ट्रीटमेंट के लिए डिप्थीरिया एंटीटॉक्सिन का इस्तेमाल किया जाता है, जो टॉक्सिन के इफेक्ट को न्यूट्रलाइज करता है, और कई बार एंटीबायोटिक्स का भी इस्तेमाल करते हैं ताकि उस बैक्टीरिया को ही मार दिया जाए। वैक्सीनेशन भी होता है जिसमें बैक्टीरियल टॉक्साइड का इस्तेमाल करते हैं। ये टॉक्सिसिटी को कम करता है। इसमें जो टॉक्सिन्स होते हैं उन्हें इनएक्टिवेटेड फॉर्म में डालकर इस्तेमाल किया जाता है, जैसा कि यूजुअली वैक्सीनेशन में होता ही है। जो वैक्सीनेशन होता है उससे मोर्टेलिटी और मॉर्बिडिटी यानी कि जो बीमारी है वो भी काफ़ी तेज़ी से कम हुई है। हालांकि अभी भी जो डिप्थीरिया है वो एक महत्वपूर्ण हेल्थ प्रॉब्लम है चाइल्ड के लिए, बच्चों के लिए, खासकर ऐसे देशों में जहां पर इम्यूनाइजेशन कवरेज अच्छा नहीं है। हमारा नेक्स्ट आर्टिकल एस्ट्रैक्स के बारे में है। फ्रांस ने अभी हाल ही में फॉर द फर्स्ट टाइम एक स्पेस मिलिट्री एक्सरसाइज को कंडक्ट किया है। इसके बाद फ्रांस न केवल यूरोप का बल्कि दुनिया का पहला ऐसा देश बन गया है जिसने स्पेस में मिलिट्री एक्सरसाइज को कंडक्ट किया हो। देखिए, सबसे पहले यूएसए ने एक स्पेस फोर्स का गठन किया, उसके बाद दुनिया के कई अन्य देशों ने भी स्पेस फोर्स को बनाना शुरू किया।
इनकी इस एक्सरसाइज का उद्देश्य ये था कि जो सैटेलाइट्स इनकी स्पेस में हैं वो उनको सही तरीके से प्रोटेक्ट कर सकें, तो उनको एक स्ट्रेस की सिचुएशन में डाला गया और जो उनके स्टेशंस हैं, ग्राउंड स्टेशंस हैं, उनको उनको सिक्योर करने की प्रैक्टिस करवाई गई। इस एक्सरसाइज में यूएसए की जो स्पेस फोर्स है उसने भी पार्टिसिपेट किया और जर्मन स्पेस एजेंसीज ने भी पार्टिसिपेट किया। ये एक्सरसाइज एस्ट्रेक्स नाम से पुकारी गई बिकॉज 1965 में यही नाम था फ्रांस की पहली सैटेलाइट का। 18 सिमुलेटेड इवेंट्स यहाँ पर कंडक्ट किए गए। एक माहौल तैयार किया गया कि सैटेलाइट्स खतरे में हैं, उनको कैसे बचाना है। मॉनिटर किया गया कि अगर कोई डेंजरस स्पेस ऑब्जेक्ट आ रहा है तो कैसे टैकल करेंगे या सैटेलाइट को खतरा है तो कैसे हैंडल करेंगे। इंडिया ने भी I N D space X एक प्रैक्टिस की थी। ये एक सिमुलेटेड स्पेस वॉरफेयर एक्सरसाइज थी। सिमुलेटेड का मतलब ये है कि ये ओरिजिनल नहीं थी, रेदर हमने कंप्यूटर्स के माध्यम से सिचुएशन को क्रिएट किया और उसे हैंडल करने की कोशिश की, एक प्रैक्टिस की वर्चुअल वर्ल्ड में। इसके अलावा मिशन शक्ति, जो कि इंडिया का एंटी सैटेलाइट मिसाइल टेस्ट था, अगर कोई सैटेलाइट स्पाइंग करने के लिए इंडिया की टेरिटरी में एंटर कर रहा है तो उसे इंडिया नष्ट कर सकता है अपनी इस कैपेबिलिटी के तहत। तो इंडिया ने भी स्पेस में अपनी पैठ को बेहतर करने के लिए प्रयास किए हैं। हमारा नेक्स्ट आर्टिकल एस्ट्रॉइड 2001 FO32 के बारे में है। 2001 इसलिए कहा जा रहा है बिकॉज इस एस्ट्रॉइड को 2001 में खोजा गया था। FO32 इसका नाम रखा गया है। ये न्यूज़ में इसलिए है बिकॉज 21 मार्च 2021 को ये अर्थ के काफ़ी नज़दीक होगा। 20 साल पहले 2001 में इसे खोजा गया था। उसके बाद से ही साइंटिस्ट इसके पाथ को ट्रैक कर रहे हैं। ये सूर्य के चारों ओर घूमता रहता है, लेकिन इसका ऑर्बिट बहुत इसेंट्रिक है, मनमाना है। कभी ऐसे सन का चक्कर लगा लिया तो कभी ऐसे लगा लिया। ये 810 दिन में सन का एक चक्कर पूरा करते हैं। स्पीड 1,24,000 किलोमीटर पर आवर है। बाकी के जो कॉमन एस्ट्रॉइड्स हैं उनसे काफ़ी ज़्यादा है। वैसे तो धरती से इसके टकराने का खतरा ज़्यादा नहीं है। ये नज़दीक से ही गुजरेगा, लगभग 2 मिलियन किलोमीटर की दूरी पर। वैसे 2 मिलियन किलोमीटर काफ़ी दूर होता है, लेकिन अगर आप एस्ट्रोनॉमिकल ऑब्जेक्ट्स के कंपैरिजन में देखेंगे तो काफ़ी नज़दीक है। इसीलिए इसे पोटेंशियली हैजार्डस एस्ट्रॉइड की कैटेगरी में डाला गया है। धरती से टकराने का खतरा तो अभी तक इसका नहीं है। इसके बाद ये 2052 में काफ़ी नज़दीक आएगा, लेकिन उस बार ये अभी के कंपैरिजन में थोड़ा और दूर होगा, 2.8 मिलियन किलोमीटर के डिस्टेंस पर होगा। एस्ट्रॉइड होते क्या हैं, ये आप इन्हें माइनर प्लैनेट कह लीजिए। जब यूनिवर्स का निर्माण हुआ था तो कुछ बचा खुचा जो रह गया था वो एस्ट्रॉइड बन गया। अब ये धरती, मतलब धरती के चारों ओर क्या बोलें, या पूरे यूनिवर्स में ऐसे घूमते रहते हैं। धरती के नज़दीक ये आ नहीं पाते क्योंकि हमारे सोलर सिस्टम में एक बहुत बड़ा ग्रह है जिसका नाम जुपिटर है, वो इनको खींच लेता है अपनी तरफ। तो ज़्यादातर जो एस्ट्रॉइड्स हैं वो आपको एक एस्ट्रॉइड बेल्ट है मार्स और जुपिटर के बीच में, वहाँ पर मिलेंगे। लेकिन कुछ बहुत ढीठ होते हैं, वो उधर से निकल जाते हैं और किसी दूसरे ग्रह के आसपास पहुंच जाते हैं। तो ऐसे ही कुछ धरती के नज़दीक भी आ जाते हैं।
अगर कोई बहुत बड़ा एस्ट्रॉइड धरती पर टकराएगा तो डेफिनेटली बहुत नुकसान होगा। ऐसे एस्ट्रॉइड जो अर्थ के नज़दीक आ जाते हैं उन्हें नियर अर्थ अर्थ ऑब्जेक्ट कहा जाता है। कई बार इन्हें माइनर प्लेनेट कहा जाता है, बट ये प्लेनेट जैसे गोल नहीं होते। इनका जो सरफेस होता है वो खुरदुरा होता है, इरेगुलर शेप का होता है। कई तरीके की रॉक से ये बने होते हैं, कई बार ये क्ले, मेटल्स, निकल और आयरन आयरन के भी बने होते हैं। हमारा नेक्स्ट आर्टिकल कैंडिडा ऑरिस के बारे में है। कैंडिडा ऑरिस जो कि एक बहुत ही खतरनाक पैथोजन है, इनफैक्ट एक प्रकार का फंगस है। इसे for the first time Andaman and Nicobar island में आइडेंटिफाई किया गया, क्योंकि निश्चित तौर पर एक खतरे की बात है। कैंडिडा ऑरिस, जिसे शॉर्ट में आप सी ऑरिस भी बोल सकते हैं, ये एक मल्टी ड्रग रेजिस्टेंट फंगस है और दुनिया भर में ह्यूमन हेल्थ के लिए एक बड़ा खतरा बना हुआ है। फॉर द फर्स्ट टाइम इसे 2009 में जापान के एक पेशेंट में आइडेंटिफाई किया गया था। उसके बाद लगभग पिछले 10 सालों में ये 5 कॉन्टिनेंट के 40 देशों में फैल चुका है। मल्टी ड्रग रेजिस्टेंट होना इन्हें बहुत ज़्यादा खतरनाक बना देता है। ज़्यादातर एंटी फंगल मेडिसिन्स इन पे वर्क नहीं करती। एट द सेम टाइम हमें इनके बारे में जानकारी भी बहुत कम है, चूंकि ये हाल फिलहाल में इमर्ज हुई एक बीमारी है। दैट्स वाई ये और भी ज़्यादा खतरनाक है। दवाएं इनके ऊपर उड़ेल भी दो तो इन्हें फ़र्क नहीं पड़ता। दैट इज़ द रीज़न कि ये ज़्यादा खतरनाक हैं और हमें ज़्यादा कंसर्निंग होना चाहिए। ये जो फंगस इन्फेक्शन है ये ज़्यादातर ट्रॉपिकल मार्सेस में देखने को मिलता है। मार्स ऐसा वेटलैंड होता है जहाँ पर घास पाई जाती है मरीन Environment में। एट द सेम टाइम ये एक इमर्जिंग पैथोजन है, कम जानकारी होने की वजह से भी ये खतरनाक हो जाता है। सिम्टम्स की बात करें तो जब तक ये बॉडी को पूरी तरीके से कैप्चर नहीं कर लेता तब तक ज़्यादातर सिम्टम्स दिखते नहीं। जो सिम्टम्स आते हैं वो फीवर और चिल यानी कि सर्दी के फॉर्म में आते हैं, ठंड लगने लगती है। सिम्टम्स कई बार मेडिसिन देने के बावजूद जाते नहीं हैं और इस वजह से उस व्यक्ति की मौत हो जाती है। जो वल्नरेबल पॉपुलेशन की अगर हम बात कर रहे हैं तो उसमें बच्चे, एल्डरली लोग, ऐसे लोग ज़्यादा इसकी चपेट में आते हैं। सबसे पहले तो ये स्किन को इन्फेक्ट करता है। इन्फेक्शन के बाद वो घाव बन जाता है और उस घाव के जरिए ये ब्लड स्ट्रीम में एंटर कर जाते हैं। एक बार ये खून में एंटर कर गए उसके बाद ये इलनेस कॉज करते हैं जिसकी वजह से व्यक्ति की मौत हो सकती है। इसे इतना खतरनाक क्यों माना जाता है? सबसे पहली बात तो ये मल्टी ड्रग रेजिस्टेंट होते हैं, इस वजह से ये खतरनाक हैं। यूजुअली जो एंटी फंगल ड्रग है उसकी मदद से हम इन्फेक्शंस को क्योर कर लेते हैं, लेकिन ऐसा इस केस में नहीं होता। दूसरी बात कि ये कॉम्प्लेक्स Environment में भी सर्वाइव करने की क्षमता रखते हैं। यूजुअली जो भी पैथोजेंस होते हैं उन्हें सर्वाइव करने के लिए एक होस्ट की जरूरत होती है जिसके ऊपर वो सर्वाइव कर सकें, उसके साथ घूम टहल सकें, मजे कर सकें और बाद में उसे इन्फेक्ट करके मार सकें।
लेकिन ये कई बार ड्राई सरफेस पर भी पड़े रहते हैं। यू कैन इमेजिन कि एक ये जो फंगस है वो आपके फर्श पे टहल रहा है, एक आपके दरवाजे की कुंडी पर लटका हुआ है और इंतजार कर रहा है कि कोई उसके नज़दीक से गुजरे, और अगर बाय डिफॉल्ट कोई उसके नज़दीक से गुजर गया तो संभावना यह है कि 90 दिन में वो गुजर जाएगा, क्योंकि मोस्ट ऑफ द केसेस में ये 90 दिनों में जानलेवा बन जाता है। अगर हम बात करें आइडेंटिफिकेशन की तो वो भी काफ़ी हार्ड है। जो भी हमारे पास मेथड्स हैं कई बार उनकी मदद से हम इसे आइडेंटिफाई नहीं कर पाते, इसीलिए इसका मैनेजमेंट भी इनअप्रोप्रिएट होता है और ये लीथल बन जाते हैं। वल्नरेबल सेक्शन की बात करें तो ऐसे कोई भी व्यक्ति जिनका इम्यून सिस्टम वीक है, लाइक एल्डरली लोग, बच्चे, या फिर कोई भी ऐसा व्यक्ति जो किसी अन्य बीमारी से भी ग्रसित है, वो इसकी चपेट में आसानी से आ जाते हैं। यूएस और यूके जैसी कंट्रीज इससे ज़्यादा प्रभावित रहती हैं। इंडिया में इसका प्रेवलेंस कम था, लेकिन अभी अंडमान एंड निकोबार में आइडेंटिफाई हो गया है, तो हमें कॉन्शियस हो जाना चाहिए। ट्रीटमेंट की बात करें तो ज़्यादातर फंगल इन्फेक्शन ट्रीटेबल होते हैं। कैंडिडा ऑरिस की जो कैटेगरी के हैं वो भी, जो एक एंटी फंगल ड्रग होती है एकिनोकैंडिन्स, उसकी मदद से। लेकिन कुछ कैंडिडा ऑरिस इन्फेक्शंस इतने लीथल होते हैं कि हम उन्हें ट्रीट नहीं कर पाते और उसके बाद व्यक्ति की जान जाना लगभग तय हो जाता है। नेक्स्ट आर्टिकल बैकाल जीवीडी के बारे में है। जीवीडी का मतलब है gigaton volume detector. Russian scientist ने अभी डिप्लॉय किया इस टेलीस्कोप को, जो कि एक giant under water space telescope है, लेक बैकाल में। लेक बैकाल की आप लोकेशन सबसे पहले देख लीजिए, उसके बाद इस आर्टिकल पे आगे बढ़ते हैं। लेक बैकाल आपको रशिया के सदर्न पार्ट में मिलेगा। इनफैक्ट साइबेरिया का जो पूरा एरिया है इसके साउथ ईस्ट में आपको लेक बैकाल मिलेगा। इसे दुनिया की सबसे पुरानी और सबसे गहरी लेक कहा जाता है। दुनिया में जो भी टोटल अनफ्रोजन फ्रेश वाटर है उसका 20% आपको लेक बैकाल में मिलता है। चूंकि ये काफी आइसोलेटेड है इसीलिए फ्रेश वाटर फौनास की एक अच्छी प्रजाति हमें यहाँ मिल जाती है। अप्रॉक्सीमेटली 1700 से 1800 एंडेमिक प्लांट्स और एनिमल स्पीसीज यहाँ पे मिलती है। 1996 में लेक बैकाल को यूनेस्को की वर्ल्ड हेरिटेज साइट भी डिक्लेयर किया गया था। So that was all about Lake Baikal. बात करते हैं इस स्पेस टेलीस्कोप के बारे में। ये न्यूट्रिनोज की सर्च करेगा। न्यूट्रिनोज क्या होते हैं? देखिए, न्यूट्रिनोज अभी तक जो हमें जानकारी है उसके मुताबिक सबसे छोटे पार्टिकल्स हैं स्पेस के। ये हर जगह हैं। ये किसी भी बॉडी से बहुत वीकली इंटरेक्ट करते हैं, मतलब आपके हाथों को ऐसे पार कर जाएंगे, इसीलिए इन्हें डिटेक्ट करना भी आसान नहीं होता। चूंकि ये किसी भी बॉडी से बहुत लूजली इंटरेक्ट करते हैं, इसीलिए ये अंतरिक्ष में भी बहुत दूरी तक ट्रेवल कर सकते हैं, क्योंकि इनके लिए कुछ हिंड्रांस नहीं होता। ये प्लैनेट्स वगैरह को क्रॉस कर जाते हैं। अगर हम इन्हें डिटेक्ट करके स्टडी करते हैं तो यूनिवर्स के बारे में हमें अच्छी जानकारी मिल सकती है।
जहां भी हम इसे डिटेक्ट कर रहे हैं वहां पर वोलेटिलिटी कम हो तो अच्छा होता है। जो लेक बैकाल है एक अच्छा आइडियल प्लेस है, क्योंकि वहां पर फ्रेश वाटर है और एक थिक प्रोटेक्टिव आइस कवर मिल जाएगा। पानी इनके लिए न्यूट्रिनोस के लिए हिंड्रांस नहीं है, वो पानी में बड़े आसानी से ट्रेवल करके वहां तक पहुंच जाएंगे। जैसा कि हमने बात की कि किसी बॉडी से जल्दी इंटरेक्ट नहीं करते, बहुत लूजली इंटरेक्ट करते हैं, टकराते नहीं है बल्कि क्रॉस कर जाते हैं। तो इन्हें वहां पर एक शांत एटमॉस्फेयर में डिटेक्ट करके स्टडी किया जा सकता है। ठीक, हमारा नेक्स्ट आर्टिकल डायाटोम टेस्ट के बारे में है। डायटोम टेस्ट, महाराष्ट्र के एंटी टेररिज्म स्क्वाड ने अभी कहा कि वो मनसुख हिरान की मौत डूबने की वजह से हुई या वो मर्डर करके फेंक दिए गए थे पानी में, ये डायटोम टेस्ट पर ही डिसाइड हो पाएगा। देखिए, मुकेश अंबानी जी के आवास के बाहर एक व्हीकल में बॉम्ब मिला। उसके कुछ समय बाद एक व्यापारी मनसुख हिरान जी का मर्डर हो गया आरोपित तौर पर, और उन्हें डूबा हुआ पाया गया। अब डूबने से पहले उनकी मौत हो चुकी थी या वो डूबकर मरे, इस बात का फैसला डायटोम टेस्ट से ही हो पाएगा। डूबने के बाद उस व्यक्ति की मौत किस वजह से हुई है, इस बात का पता कर पाना काफी मुश्किल होता है। फिर यही एक रास्ता बचता है। डायटोम एक्चुअली में है क्या? डायटोम एक प्रकार का एल्गी होता है। एल्गी देखिए छोटे भी होते हैं, बड़े भी होते हैं। एक पौधे जितने बड़े हो सकते हैं और छोटे इतने हो सकते हैं कि आपको देखने के लिए माइक्रोस्कोप की आवश्यकता पड़े। हर जगह मिल जाएंगे एक्वेटिक Environment में, जहां कहीं भी मॉइस्चर है, मरीन वाटर है, सॉइल, हर जगह ये मिलते हैं। जब कोई व्यक्ति पानी में डूबता है तो वो सांस लेने के चक्कर में पानी पी लेता है, तब ये डायटॉम्स उसकी बॉडी में एंटर कर जाते हैं। सांस लेने की जद्दोजहद में बॉडी में कई सारे जो स्ट्रेचेस होते हैं उसके जरिए ब्लड में एंटर कर जाता है। क्योंकि आदमी जिंदा होगा तो ब्लड का फ्लो हो रहा होगा, उस ब्लड के फ्लो के साथ ये ब्रेन, किडनी, लंग्स, यहां तक कि बोन मैरो तक भी पहुंच जाता है। अगर व्यक्ति पानी में जाने से पहले ही मर चुका है तो सबसे पहले तो वो सांस लेने की कोशिश नहीं करेगा, तो डायटॉम बॉडी में कम मात्रा में जाएगा। दूसरा, ब्लड का सर्कुलेशन नहीं होगा तो वो इंटरनल ऑर्गन तक नहीं पहुंच पाएगा। इसके जरिए पता करने की कोशिश की जाती है कि व्यक्ति की मौत पानी में डूबने से हुई या डूबने के पहले ही उसे मार दिया गया था। तो डायटॉम टेस्ट इसी वजह से न्यूज में रहा था। उम्मीद करता हूं ये आपको समझ में आ गया है। नेक्स्ट आर्टिकल निसार के बारे में है। निसार, इसका फुल फॉर्म है NASA ISRO synthetic aperture radar. ये एक प्रकार का सैटेलाइट है जिसे निसार नाम दिया गया है। इसे नासा और इसरो दोनों मिलकर डेवलप कर रहे हैं। इस सैटेलाइट को 2022 में लॉन्च किया जाएगा। कहां से लॉन्च किया जाएगा? सतीश धवन स्पेस सेंटर से, सेंटर से जो कि श्रीहरिकोटा में है। नियर पोलर ऑर्बिट में इसे लॉन्च किया जाएगा।
ये देखिए, हर बारहवें दिन पूरे ग्लोब को स्कैन करेगा। तीन सालों का ये पूरा मिशन है। जब ये पूरी अर्थ को स्कैन कर रहा होगा तो अर्थ की इमेजिंग की जाएगी, लैंड की, आइस शीट्स की, सी आइस समंदर में जो बर्फ है उसकी। बहुत ही अनप्रेसिडेंटेड लेवल पर जो अर्थ का व्यू है उसे कैप्चर करने की कोशिश की जाएगी। इससे हमें फायदा क्या मिलेगा? फायदा ये मिलेगा कि अर्थ के सरफेस पर लैंड मास का कोई भी मूवमेंट हम निसार के माध्यम से ट्रैक कर पाएंगे। किस प्रेसिशन के साथ? 0.4 इंचेस का भी अगर मूवमेंट हो रहा है किसी पीस ऑफ लैंड का तो हम उसे ट्रैक कर सकते हैं। एक टेनिस कोर्ट जितना होता है उसके हाफ साइज का लैंड भी अगर मूव कर रहा है तो हम उसे निसार के माध्यम से ट्रैक कर सकते हैं। जो नासा है वो इस इनिशिएटिव के लिए क्या प्रोवाइड करवाएगा, नासा का क्या कंट्रीब्यूशन होगा? वो इस सैटेलाइट के लिए एक रडार प्रोवाइड करवाएंगे, एक हाई रेट कम्युनिकेशन सबसिस्टम देंगे जो कि साइंस का डेटा गैदर करेगा, एक जीपीएस रिसीवर होगा और पेलोड डेटा सबसिस्टम भी नासा के द्वारा ही प्रोवाइड करवाया जाएगा। इसरो का क्या रोल होगा? इसरो एक स्पेसक्राफ्ट बस प्रोवाइड करवाएगा करवाएगा। एक सेकेंड टाइप ऑफ रडार भी इसरो की तरफ से होगा जिसे एस बैंड रडार कहा जा सकता है। लॉन्चिंग व्हीकल भी इसरो की ही होगी और जो भी लॉन्चिंग की सर्विसेज होंगी वो हमारी होंगी। जो निसार होगा इसके पास अभी तक का सबसे बड़ा रिफ्लेक्टर एंटीना होगा जिसे नासा ने कभी भी तैयार किया है। प्राइमरी गोल ये होगा कि हम अर्थ के सरफेस पर छोटे से छोटे चेंज को भी ट्रैक कर सकें। अगर कोई वोल्केनिक इरप्शन होने वाला है तो अर्थ में कोई बहुत थोड़ी बहुत एक्टिविटी होगी, हम उसे ट्रैक कर सकते हैं, अंदाजा लगा सकते हैं कि एरिया वोलाटाइल है तो यहां पर वोल्केनिक इरप्शन हो सकता है। ग्राउंड वाटर सप्लाईज को मॉनिटर किया जा सकता है, कहां पर कैसा फ्लो चल रहा है, और आइस सीट्स की जो मेल्टिंग है उसे भी ट्रैक किया जा सकता है। सिंथेटिक अपर्चर रडार, निसार इसे नाम दिया गया है। नासा इसरो सार, सार का यहां पे मतलब है सिंथेटिक अपर्चर रडार। ये जो रडार है इसके माध्यम से हम अर्थ के सरफेस में जो भी मूवमेंट है उसे ट्रैक करेंगे। सार एक ऐसी टेक्निक है जो हाई रिजोल्यूशन इमेजेस क्रिएट करने में कैपेबल है, काफी प्रेसिशन के साथ, काफी सटीकता के साथ। इनफैक्ट ये क्लाउड्स और डार्कनेस में भी काम कर सकता है। इसका मतलब कि हम किसी भी वेदर में 24/7 डेटा गैदर करने में कैपेबल होंगे through the help of with the help of NISAR. Article तीन नए बैक्टीरियल स्ट्रेन्स के बारे में है। रिसर्चर्स ने अभी हाल ही में तीन नए स्ट्रेन्स बैक्टीरिया के खोजे हैं। कहां पर? इंटरनेशनल स्पेस स्टेशन में।
अर्थ पे नहीं। इसलिए ये बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। एक्चुअली में तीन नहीं, चार स्ट्रेन खोजे गए, लेकिन एक स्ट्रेन ऐसा है जिसके बारे में हमें ऑलरेडी जानकारी है, वो अर्थ पे मिलता है। बाकी के जो तीन स्ट्रेन हैं उनके बारे में हमें जानकारी नहीं है। हालांकि वो किस फैमिली से बिलोंग करते हैं ये हमें पता है। ये मिथाइलो बैक्टीरिया सीआई इस फैमिली से बिलोंग करते हैं। रॉड शेप्ड बैक्टीरिया होते हैं ये, कुछ इस तरीके का इनका शेप होता है एक रॉड की तरह। इसके अलावा इनका काम क्या है, ये नाइट्रोजन फिक्सेशन में मददगार साबित होते हैं। आसान शब्दों में कहूं तो ये कोई भी जो प्लांट है उसकी जड़ों के ग्रो करने में हेल्पफुल होते हैं और ओवरऑल किसी भी पौधे की ग्रोथ में कंट्रीब्यूट करते हैं। बायो कंट्रोल एक्टिविटीज इसमें भी इन्वॉल्व होते हैं, लाइक अगर कोई पैथोजन प्लांट के ऊपर अटैक करने वाला है तो ये बैक्टीरियाज उन पैथोजन से भी प्लांट को बचाते हैं। ओवरऑल ये प्लांट को सिक्योर करते हैं और उसकी ग्रोथ में कंट्रीब्यूट करते हैं, तो आप इसे एक अच्छा बैक्टीरिया कह सकते हैं। अब अगर ये इंटरनेशनल स्पेस स्टेशन में मिले हैं तो इसकी क्या सिग्निफिकेंस है? इसकी सिग्निफिकेंस ये है कि अगर ये इतनी लो ग्रेविटी वाले एरिया में खुद को बचा के रख पाए तो ये संभावना दिखाता है कि ऐसे एरियाज जहां पर बहुत ज़्यादा स्ट्रेस है, स्ट्रेसफुल जो एरियाज हैं लाइक मार्स, मून, ऐसी जगहों पर प्लांट की ग्रोथ के लिए एक्सपेरिमेंट्स किए जा सकते हैं या उनकी ओर एक रास्ता खुल जाता है। रिसर्चर्स ने इस नई स्पीसीज का जो नाम है वो मिथाइलोबैक्टीरियम अजमली रखा है। इंडिया के एक रिनोन्ड बायोडाइवर्सिटी साइंटिस्ट रहे हैं डॉक्टर अजमल खान, जो कि अन्नामलाई यूनिवर्सिटी जो तमिलनाडु की है वहाँ के फॉर्मर प्रोफेसर हुआ करते थे। उन्हीं के सम्मान में इस नई स्पीसीज को ये नाम दिया गया है।
हमारा अगला आर्टिकल है human in space policy for India 2021 से संबंधित। डिपार्टमेंट ऑफ स्पेस जो है इन्होंने पब्लिक कंसल्टेशन के लिए एक ड्राफ्ट को पब्लिक प्लेटफॉर्म पर रखा है। इसका नाम जो है ह्यूमन इन स्पेस पॉलिसी 2021। यहाँ पर गाइडलाइंस और प्रोसीजर्स को किस तरीके से इंप्लीमेंट किया जाएगा इसके बारे में बात करी जा रही है। हम बात करें इंडियन ह्यूमन स्पेस प्रोग्राम के बारे में तो इसकी एक्टिविटीज़ बहुत पहले से चालू हुई हैं। हम पहले देखते हैं इसका एम क्या है। तो इसका एम ये है कि जो लो अर्थ ऑर्बिट है वहाँ पर हमें ह्यूमन को भेजना है। ये सिंपली आप समझ सकते हैं कि ये इसका टारगेट है और 2007 में इसको इनिशिएट किया गया था इसरो के द्वारा, जिसका टारगेट लो अर्थ ऑर्बिट तक आदमी को पहुंचाना है। और फर्स्ट अनमैन्ड मिशन जो है वो प्लान किया गया है 2021 के दिसंबर के लिए। फिर एक और अनमैन्ड फ्लाइट होगी 22-23 के बीच में और फाइनली फिर ह्यूमन स्पेस फ्लाइट होने वाली है जिसका डेमोन्स्ट्रेशन गगनयान के द्वारा किया जाएगा।
इसके बहुत सी फेसेस होंगे और बहुत से इसके कंपोनेंट्स हैं, उसकी हम चर्चा करते हैं। यहाँ पर तीन एस्ट्रोनॉट्स को कैरी करा जाएगा और 300 से 400 किलोमीटर की जो ऊंचाई है उसके ऊपर पाँच से सात दिन रखने की व्यवस्था बनाई जाएगी गगनयान के अंतर्गत। अब इस गगनयान को भेजा कैसे जाएगा, तो G S L V mark three के द्वारा इसको भेजा जाने वाला है, जो चार टन के आसपास वजन उठा लेता है और ये जो सैटेलाइट है इसको जियोसिंक्रोनस ट्रांसफर ऑर्बिट में लॉन्च करा जाएगा। G S L V mark three के बारे में हम जानकारी लें तो सबसे पहले उसमें स्ट्रैप-ऑन्स होने वाले हैं, दो सॉलिड स्ट्रैप-ऑन्स होंगे। आप देखिए इस तरीके से मान के चलिए आपका जी एस एल वी है, इमेजिन करिए लिपस्टिक जैसा, और इसमें छोटे स्ट्रैप-ऑन्स लगा दिए जाएंगे इस तरीके के। अब छोटे स्ट्रैप-ऑन्स लगा दिए, ये आपके हो गए स्ट्रैप-ऑन्स, दो सॉलिड स्ट्रैप-ऑन हो गए और उसके बाद ये जैसे ऊपर जाते हैं तो ये दोनों नीचे गिर जाते हैं। उसके बाद इन्होंने एक लिक्विड कोर स्टेज होने वाली है, उसके बाद एक और जो होगी वो क्रायोजेनिक स्टेज होगी। तो तीन स्टेजेस होने वाली, इसीलिए मार्क थ्री से आप तीन स्टेज याद रख सकते हैं। गगनयान नेशनल एडवाइजरी काउंसिल भी तैयार करी जा रही है, जिसके जो मेंबर्स हैं वो अलग अलग इंस्टीट्यूशंस और इंडस्ट्रीज से आएंगे, जो इसी मिशन के बारे में डिलिबरेट करेंगे, चर्चा करेंगे और रास्ते निकालेंगे। अब गगनयान में कौन कौन से कंपोनेंट्स हैं, तो सबसे पहले स्पेस कैप्सूल रिकवरी एक्सपेरिमेंट होने वाला है कि जो स्पेस से जो सात दिन बाद अगर वो कैप्सूल जो नीचे आएगा तो उसको कैसे रिकवर करना है। फिर एटमॉस्फेयर में उसको री एंटर करना पड़ेगा, तो वो री एंट्री के ऊपर भी एक्सपेरिमेंट चल रहे हैं अभी, वो बचाता है आपका एटमॉस्फेरिक री एंट्री एक्सपेरिमेंट। इसके बाद हम कैसे जो सैटेलाइट है, जो लॉन्च व्हीकल है, उसको बार बार हम यूज़ कर सकें, तो रीयूजेबल लॉन्च व्हीकल के ऊपर भी स्टडी हो रही है। और अगर कोई ऐसी इमरजेंसी सिचुएशन आती है जहां क्रू को बाहर निकलना है उस पर्टिकुलर कंपोनेंट से, तो क्रू एस्केप सिस्टम और पैड अबॉर्ट सिस्टम के ऊपर भी अभी एक्सपेरिमेंट्स चल रहे हैं। गगनयान में ये सारे कंपोनेंट्स होने वाले हैं। मेंस के लिए ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाता है अगर गगनयान के बारे में विस्तार से पूछा जाए। यहाँ पर हम देख लेते हैं कि कौन कौन सी कंट्रीज़ हैं जो अभी तक इंसान को भेज चुकी हैं स्पेस में। सबसे पहले वोस्टोक वन मिशन जो आया था, इसमें यूएसएसआर ने 1961 में ह्यूमन को भेजा। उसके बाद आप देखते हैं मरकरी मिशन होगा यूएस का 1961 में, जिसमें फर्स्ट अमेरिकन जो है वो स्पेस में पहुंचते हैं। फिर सेंजाओ प्रोग्राम है चाइना का 2003 में हुआ था, और पहला इंडियन या सिर्फ एक इंडियन जो अभी तक स्पेस में ट्रैवल किए हैं उनका नाम है राकेश शर्मा, और ये आपको पता है, हमने काफ़ी इनके बारे में पढ़ा है। तो ये जानकारी थी हमारी human in space policy for India 2021 की।
तो आज के इस सेशन में बस इतना ही। Thank you very much.